राजधनी जैपुर में शनिवार शाम यूथ कॉंग्रेस के राष्टे अध्यक्ष श्री निवास बीवी के अगवाई में मशाल जुलूस निकाला गया अलबट हॉल से त्रीमोर्ती सरक्ल तक निकाले गए से मशाल जुलूस में कॉंग्रेस नीता सचन पाइलेट मंत्री प्रताब सेंखा चरवास सहित बड़ी संख्या में बूत कॉंग्रेस के कारेकरता शामिल हुए इस दोरान कॉंग्रेस तेता सचन पाइलेट ने कहा कि देश में आवास को दबाया जा रहा है राहूल गान्धी के सदस्ता रद करना उचित नहीं कॉंग्रेस किसी भी हाल में चुप नहीं बैठेगी हम पूरी ताकत से जवाब देंगे सब विपक्ष इतने खट्यों कराए हैं और देश पर में इस बाद को चंता तक हम भुआ रहे हैं कि लोग तंतर के अंदर बोलने का अधिकार सच्चाई सुनने का और विपक्ष की अवाज को दबाने का जो एक कारेकरम भाजपा की सरकार कर रही है इसके विरोध में लोग हैं हम लोग आज यह पुर के अंदर इस बिरूस को निकाल रहे हैं और लोग तंतर में बजा तंतर में अपनी बाद बोले का अधिकार सब लोगों को है